तो दोस्तों, अगर आपने gift रिसीव किया है अंडर सेक्शन 56 के हिसाब से, तो कैसे आप उसे ITR फॉर्म के अंदर, ITR 3 के अंदर या फिर ITR 2 में दिखा सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, gift अगर आप रिसीव कर रहे हैं तो यही दो फॉर्म है, ITR 2 और ITR 3, जिसके अंदर आप gift को दिखा सकते हैं। लेकिन कौन-कौन से gift को दिखा सकते हैं इसको डिटेल में समझेंगे आगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। सो दोस्तों, अगर आपने gift रिसीव किया है तो gift यहाँ पे टैक्सेबल भी होती है और एग्जाम्प्ट भी होती है। दो तरह के केस हैं gift के टैक्सेशन के ऊपर। ऑलरेडी मैंने डिटेल में वीडियो बना दी है, तो उस वीडियो को जाके देख सकते हैं कि कब टैक्सेबल होगा और कब एग्जाम्प्ट होगा। अभी मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। देखो, अगर आपने कोई भी अमाउंट रिसीव किया और पचास हज़ार से एक्सीड हो जाता है, रिलेटिव को छोड़ के, रिलेटिव के अलावा किसी भी पर्सन से आपने अमाउंट रिसीव किया और वो पचास हज़ार से क्रॉस हो गया, तो उस, उस केस में वो टैक्सेबल होगा। देखो, अमाउंट, gift का मतलब है अमाउंट या फिर कोई भी गुड्स या आइटम जिसकी वैल्यू पचास हज़ार से ज़्यादा है तो वो टैक्सेबल हो जाएगी। और अगर आपने अपने रिलेटिव से रिसीव किया है तो उस केस में वो एग्जाम्प्ट होगा, या फिर पचास हज़ार से कम रिसीव किया है तो उस केस में वो एग्जाम्प्ट होगा। ठीक है, एग्जाम्प्ट gift की कैटेगरी में आएगा। रिलेटिव का मतलब मैंने अपनी डिटेल वीडियो में बना बता दिया है, तो जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। अभी हम समझेंगे ITR फॉर्म के अंदर कैसे सेक्शन 56 के अंदर अगर आपकी इनकम टैक्सेबल हो तो कहाँ दिखाएंगे। ठीक है, उसके बाद मैं बताऊंगा आपको एग्जाम्प्ट हो तो कहाँ दिखाएंगे। सबसे पहले टैक्सेबल की बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ ITR 3 के बारे में। देखो, अगर आपकी इनकम बिजनेस इनकम है, साथ ही साथ आपने gift भी रिसीव किया है, तो उसके लिए आप ITR 3 फाइल करो। ठीक है, उसके अंदर आप बिजनेस इनकम के साथ जो भी आपने अदर सोर्स की इनकम है, जैसे कि gift रिसीव जो किया है आपने, ये अदर सोर्स की इनकम है, तो ITR 3 के अंदर इस तरह की इनकम को आप दिखा सकते हो। दोस्तों, ये है ITR 3 के अंदर इनकम फ्रॉम अदर सोर्स वाला शेड्यूल। यहाँ पे इनकम जो अदर सोर्स से रिसीव हुई वो है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपने gift रिसीव किया सेक्शन 56 सबसेक्शन 2 क्लोज 10 के हिसाब से, ठीक है, जो कि टैक्सेबल gift के अंदर आता है, तो उस gift की डिटेल आप यहाँ पे देंगे। कि अगर टैक्सेबल होती है, टैक्सेबल का मतलब क्या हो गया, आपने अगर पचास हज़ार से ज़्यादा का अमाउंट रिसीव कर लिया है, ठीक है, तो उस केस में वो टैक्सेबल हो जाती है। रिलेटिव के अलावा अगर आपने रिसीव किया है तो उसकी डिटेल तो आप यहाँ पे देंगे। ये तो थी बात दोस्तों ITR 3 के अंदर रिपोर्टिंग करने की। अगर आपकी बिजनेस इनकम होती है तो ITR 3 के अंदर आप रिपोर्ट कर सकते हैं इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के अंदर। इसके अलावा बात करते हैं अगर आपकी सैलरी इनकम है तो ITR 1 के अंदर यहाँ पे ऑप्शन नहीं है टैक्सेबल gift का। आपको क्या करना होता है, ITR 2 के अंदर आपको डिटेल देनी होती है अगर आप सैलरी पर्सन है। सैलरी की डिटेल और अदर सोर्स की इनकम जो आपने gift रिसीव किया है उसकी डिटेल आप ITR 2 के अंदर दे सकते हैं। इस तरह के केसेस में ITR 1 ना फाइल करके ITR 2 फाइल करें अगर आप gift रिसीव कर रहे हैं और आपकी वो टैक्सेबल होती है तो।
मतलब पचास हज़ार से ज़्यादा है और आपने gift जो रिसीव किया है वो रिलेटिव के अलावा किसी और पर्सन से रिसीव किया है, तो उस केस में अगर आपकी सैलरी इनकम है तो ITR 2 के अंदर आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ फॉर्म। देखो दोस्तों, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स का शेड्यूल है, ठीक, यहाँ पे नीचे आप दिखा सकते हैं सेक्शन 56 सब सेक्शन 2 क्लोज 10 के अंदर जो टैक्सेबल gift बनी है उसकी डिटेल आप यहाँ पे देंगे, ठीक है। ध्यान रखना, अगर पचास हज़ार से ऊपर का अमाउंट आपने रिसीव किया है तो पूरा का पूरा अमाउंट टैक्सेबल हो जाता है, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे अमाउंट देना होगा, ठीक है। अगर आपने कोई अमाउंट रिसीव किया तो उसकी डिटेल, इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो उसकी डिटेल, या कोई भी अदर प्रॉपर्टी है उसकी डिटेल विदाउट कंसिडरेशन। तो ये दोनों ही केस में टैक्सेबल की रिपोर्टिंग मैंने आपको बताया कि टैक्सेबल इनकम की डिटेल आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगर हमारा gift एग्जाम्प्ट हो। एग्जाम्प्ट कौन से केस में होगा? जब हम अपना अमाउंट जो है या gift जो है रिसीव करते हैं अपने रिलेटिव से। रिलेटिव की डेफिनेशन मैंने बता रखी है पुरानी वीडियो के अंदर। अभी हम बात करेंगे अगर आप रिलेटिव से रिसीव करें तो कहाँ पे हम दिखाएं। अगर मैं रिलेटिव से रिसीव करूँ gift तो कहाँ पे दिखाऊँ? देखो, पहली बात तो रिलेटिव से अगर आप रिसीव करते हैं तो उस केस में कोई भी अमाउंट की लिमिट नहीं है। अगर आपने पचास लाख भी रिसीव किया है, साठ लाख भी रिसीव किया है, तो उस केस में आपका पूरा का पूरा अमाउंट एग्जाम्प्ट होगा, कोई भी लिमिट नहीं है, इसलिए टैक्सेबल नहीं होगा, ठीक है। आपने किसी रिलेटिव से रिसीव किया है तो, तो उस केस में यहाँ पे ITR फॉर्म के अंदर ना ही ITR 3 में यहाँ पे ऑप्शन है कि आप ITR 3 के अंदर एग्जाम्प्ट gift की डिटेल को दे सकें, और ना ही ITR 2 के अंदर ऑप्शन है कि एग्जाम्प्ट gift की डिटेल को दे सकते हैं। अब ऐसे केस में क्या करें? ऐसे केस में बहुत सारे आर्टिकल मैंने पढ़े हैं, उसके अंदर साफ-साफ यही बोलते हैं जो प्रैक्टिस में है चार्टर्ड अकाउंटेंट, टैक्स प्रोफेशनल्स, कि इस तरह की gift को आप ना ही दिखाओ तो बढ़िया है, क्योंकि इस तरह की रिपोर्टिंग ITR फॉर्म में है ही नहीं, और जब ITR फॉर्म में है नहीं तो आप दिखाओगे कहाँ। अगर आपके पास डिपार्टमेंट से नोटिस भी आता है तो उस नोटिस का आप रिप्लाई दे सकते हो कि ITR फॉर्म के अंदर दिखाने का कहीं ऑप्शन ही नहीं है, अगर एग्जाम्प्ट gift होता है तो। तो मैंने उसको नहीं दिखाया। अगर कोई ऑप्शन है तो आप बताओ कहाँ दिखाना है, मैं उसको दिखा दूंगा या मैं उसको दिखा दूंगी, फिर भी उसके ऊपर आपका टैक्स बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरह की रिपोर्टिंग ITR फॉर्म के अंदर है ही नहीं अगर आप रिलेटिव से gift रिसीव कर रहे हैं तो। तो आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है ITR के अंदर, क्योंकि ITR में ऑप्शन ही नहीं है। तो इन बातों का ध्यान रखना है जब भी ITR फाइल करें। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।